अतीक अहमद के दो बेटों की बढ़ी मुश्किलें, बिल्डर से पाँच करोड़ रंगदारी मांगने के आरोप में एफआईआर दर्ज। लखनऊ के बिल्डर मोहम्मद मुस्लिम से अतीक के बेटों ने रंगदारी मांगी थी। इसका एक ऑडियो सामने आया है। पुलिस ने इस मामले में एफआईआर दर्ज कर ली है। बड़ी अपडेट निकल कर आ रही है। अतीक अहमद के बच गए दो बेटों में उन दोनों की मुश्किलें बढ़ रही हैं। अतीक के दो बेटे जेल में बंद हैं, एक नहीं रहा और इन बंद बेटों के खिलाफ भी पुलिस में मामले दर्ज हैं और जो बच्चे बाहर हैं, खुले घूम रहे हैं, उनके खिलाफ भी अब मामला दर्ज हो चुका है। प्रयागराज के खुलताबाद थाने में लखनऊ के बिल्डर मोहम्मद मुस्लिम ने एक मामला दर्ज करवाया है। इस मामले में छह लोगों के खिलाफ मामला दर्ज है, जिसमें अतीक के दो बेटे शामिल हैं। आरोप ये है कि इन लोगों ने छह करोड़ की रंगदारी मांगी है। मोहम्मद मुस्लिम को अतीक का करीबी बताया जाता है। मोहम्मद मुस्लिम की शिकायत पर पुलिस ने अतीक के बेटे उमर और अली के खिलाफ मामला दर्ज किया है। इसके अलावा एफआईआर में अतीक के बेटों के अलावा उसके करीबी असद कालिया, गनर एहतेशाम करीम, मोहम्मद नुसरत अजय का नाम भी शामिल है। बता दें कि मोहम्मद उमर इन दिनों लखनऊ जेल में है और अली प्रयागराज जेल में बंद है। मोहम्मद मुस्लिम ने आरोप लगाया कि अतीक के बेटों समेत अन्य लोगों ने उससे पाँच से छह करोड़ की रंगदारी मांगी थी। पैसे न देने पर जान से मारने की धमकी दी थी। इतना ही नहीं, आरोपियों ने पंद्रह करोड़ की प्रॉपर्टी भी अपने नाम करने को कहा था। पिछले दिनों सामने आया मोहम्मद मुस्लिम ने अस्सी लाख रुपए उमेश पाल हत्याकांड के दौरान शाइस्ता को दिए थे। तो क्या कहेंगे इस पर आप अपनी राय ज़रूर दें। धन्यवाद।